Hello Friends, मैं anshu आप सभी का स्वागत करती हूँ आपके अपने चैनल anshu ka pakwan में। फ्रेंड्स, अगर आप सभी को मेरी मेहनत और मेरी recipe अच्छी लगती हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब और मेरे वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। चलिए recipe की शुरुआत कर लेते हैं।
सब्जी बनाने के तो सभी के अपने अपने तरीके होते हैं फ्रेंड्स। तो एक बार इस तरह से बिल्कुल Village Style से जैसे गांव में लोग बनाते हैं बिल्कुल उसी तरह से बना करके इस सब्जी को तैयार करेंगे। तो वीडियो को पूरा एंड तक ज़रूर देखिएगा। कम मसाले में झटपट से ये लबादार recipe aloo gobhi की बनकर तैयार हो जाएगी। तो मैंने यहाँ पे ले लिए हैं गोभी के फूल। तो हमें इस तरह से बड़े-बड़े साइज़ के मैंने फूल को तोड़ लिया और उसे बीच से हमें इस तरह से कट लगा देना है। तो एक बात का ज़रूर ध्यान दीजिएगा, तो जब भी आप गोभी को लीजिए तो सबसे पहले उसमें कीड़े ज़रूर चेक कर लीजिएगा फ्रेंड्स, नहीं तो कीड़े होंगे और आप बड़े-बड़े फूल ही तोड़ लीजिएगा। तो इस तरह से हमें फूल तोड़ लेना है और उसे इस तरह से कट कर लेना है। तो सभी गोभी के फूल को हमें कट करके और इसे अच्छी तरह से वॉश कर लेना है। आप चाहे तो इसे हल्का सा स्टीम भी कर सकते हैं। तो चलिए नेक्स्ट स्टेप देखते हैं। मैंने एक कढ़ाई में रख दिया है Oil. एक चम्मच Oil को डाल देना है गर्म होने के लिए। जब तेल अच्छे से गर्म हो जाए तो उसमें गोभी को डालकर हमें गोल्डन फ्राई कर लेना है। तो बिल्कुल इस तरह से हमें भून लेना है मीडियम फ्लेम पे एक से दो सेकंड के लिए। तो देखिए कलर भी चेंज हो गए हैं और गोभी अच्छे से भुन चुका है। तो अब मैं इसे निकाल लेती हूँ एक बाउल में। तो फटाफट से इसे हमें निकाल लेना है। फिर से मैं इसी कढ़ाई का यूज़ करूँगी, ज़्यादा बर्तन यूज़ करने की कोई ज़रूरत नहीं है फ्रेंड्स। तो मैं वापस से वही कढ़ाई ले ली हूँ, उसमें मैंने एक चम्मच Oil डाल दिया है और यहाँ पे मैंने डाल दिया है उबले हुए आलू, Boiled Potato, जिसे मैंने पील करके और इस तरह से चार भाग में कट कर लिया है और इसे भी मैंने गोल्डन फ्राई कर लिया। बिल्कुल इस तरह से गोल्डन फ्राई कर लीजिए आलू को। ये भी फ्राई हो चुके हैं, मैं इसे भी निकाल लूँगी। फिर से मैं वही कढ़ाई ले ली हूँ, तो ज़्यादा बर्तन यूज़ नहीं करना है फ्रेंड्स। मैं वापस वही कढ़ाई का इस्तेमाल कर रही हूँ। उसमें मैं दो चम्मच तेल डाल दी हूँ। फिर उसमें मैंने जीरा, तेज़पत्ता, हरी मिर्च, इन सभी चीज़ों को डाल दिया है। अब मैं यहाँ पे डाल दी हूँ दो प्याज। दो प्याज ले लिया है जिसे मैंने बारीक बारीक कट कर लिया। आप चाहे तो प्याज का पेस्ट भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो इस तरह से जब प्याज हल्का सॉफ्ट हो जाए तब मैं यहाँ पे डाल दूँगी अदरक लहसुन का पेस्ट और इसे भी अच्छी तरह से हमें कर लेना है मिक्स। और फ्लेम को मीडियम रखिएगा, मीडियम फ्लेम पे हमें अच्छी तरह से इसे भून लेना है। अब मैं यहाँ पे कुछ स्पाइसेस डाल दूँगी। तो मैंने यहाँ पे Haldi powder और नमक डाल दिया है। फिर यहाँ पे कश्मीरी लाल मिर्च डाल दिया है। फिर यहाँ पे मैं Sabji masala डाल दी हूँ। बस इतने ही मसाले का इस्तेमाल हमें करना है, ज़्यादा मसाले डालने की कोई ज़रूरत नहीं है। और थोड़ा-थोड़ा पानी डालिए, फ्लेम को मीडियम रखिएगा और पानी डालते हुए हमें मसाले को अच्छी तरह से भून लेना है जब तक ये साइड से Oil रिलीज़ ना हो जाए। देखिए मसाले भी हमारे लग रहा है लगभग लगभग भुन चुके हैं और साइड से तेल भी छोड़ चुका है। तो चलिए अब मैं यहाँ पे डाल दूँगी जो हमने आलू और गोभी को फ्राई किया है, उसे मैं इस तरह से डाल करके अच्छी तरह से मसाले में कोट कर दूँगी। बिल्कुल इस तरह से aloo gobhi को डालिए और अच्छे से इसे कोट कर दीजिए। आप चाहे तो इसे ड्राई भी खा सकते हैं, पर मैं यहाँ ग्रेवी वाली बना रही हूँ तो मैं यहाँ पे पानी का इस्तेमाल करूँगी। तो मैं यहाँ पे थोड़ा सा पानी डाल दूँगी और इसे अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे और मिक्स करने के बाद दो से तीन मिनट इसे पकने देंगे। चलिए जब ये पक जाएंगे तो मैं आपको दिखा देती हूँ। तो देखिए ये बिल्कुल ही अच्छी तरह से पक चुके हैं। मैं गैस को ऑफ कर देती हूँ और इसे सर्व कर लेना है। तो देखिए इसे मैंने एक बाउल में निकाल लिया है और फटाफट से इसे सर्व कीजिए रोटी के साथ या चावल के साथ। बहुत ही टेस्टी है विलेज स्टाइल की सब्ज़ी बन करके तैयार हो गई है। तो है ना कितनी मज़ेदार कम मसाले में बन करके ये सब्ज़ी तैयार हो चुकी है फ्रेंड्स। बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिएगा ताकि मैं इसी तरह से जब भी आसान आसान सी और नई नई recipe लेकर के आऊँ तो आप सभी के पास सबसे पहले नोटिफिकेशन जाए। चलिए मिलते हैं फिर से आसान और नई recipe के साथ नेक्स्ट वीडियो में।